नमस्कार, nirman IAS में आप सबका स्वागत है और आज हम भव्य कुंभ के विषय पर चर्चा करेंगे। इसके कुछ इनपुट हमने राज्यसभा टीवी, लोकसभा टीवी, पीआईबी, दैनिक जागरण से लिए हैं। साथ ही nirman IAS के भी कुछ इनपुट इसमें शामिल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का विषय। कुंभ मेला मूलतः साधुओं और सन्यासियों का मेला है। देश भर के संतों, साधकों की टोलियां अपने अपने अखाड़ों और मठों के ध्वज के नीचे कुंभ में शामिल होते हैं। कुंभ पर्व का उत्सव मनाने बिना किसी औपचारिक निमंत्रण के त्यागियों, सन्यासियों के साथ आम जनता और गृहस्थ पूरे विश्व से एकत्रित होते हैं। आधुनिक कम्युनिकेशन के साधन जब उपलब्ध नहीं थे, तब देश भर के आम और खास के आध्यात्मिक मिलन का यह पर्व अद्भुत संगम प्रस्तुत करता था। यह एक देश के परिवार के रूप में एकत्रित होने जैसा है। कुंभ अपनी अलौकिकता और भव्यता के साथ अपनी विविधता को लेकर पूरे विश्व के लिए कौतूहल का विषय बना हुआ है। यह भारत का राष्ट्रीय समागम एवं सनातन परंपरा का प्राण है। कुंभ मेला भारत के परंपरा और संस्कृति में झांकने का एक झरोखा है। इतिहास और कुंभ के विषय में जान लेते हैं। कुंभ मेले के आयोजन के विषय में कोई प्रमाणिक तथ्य उपलब्ध नहीं है। यह कितना प्राचीन है, परंतु वैदिक और पौराणिक काल में कुंभ तथा अर्ध कुंभ आयोजन होता था और उस समय के स्थान में आज जैसी प्रशासनिक व्यवस्था का स्वरूप नहीं था। कुछ विद्वान गुप्त काल में कुंभ के सुव्यवस्थित होने की बात करते हैं। छठी शताब्दी ईस्वी में हुएंगसांग द्वारा कुंभ के आयोजन की चर्चा का प्रमाण मिलता है। आदि गुरु शंकराचार्य ने संन्यासी अखाड़ों के लिए संगम तट पर स्थान की व्यवस्था की। महाभारत में भी कुंभ आयोजन का प्रमाण मिलता है। देखते हैं क्या है कुंभ। कुंभ का अर्थ कलश से है। इस पर्व का संबंध समुद्र मंथन के दौरान अंत में निकले अमृत कलश से जुड़ा हुआ है। देवता और असुर जब अमृत कलश को एक दूसरे से छीन रहे थे, तब इसकी कुछ बूंदें धरती की तीन नदियों में गिरी। उन तीन नदियों का नाम है गंगा, गोदावरी, क्षिप्रा। इसी कारण ये बूंदें जहाँ गिरी वहाँ कुंभ का आयोजन प्रारंभ हो गया। अर्ध कुंभ क्या है? हरिद्वार और प्रयाग में दो कुंभ पर्वों के बीच छह वर्ष के अंतराल में अर्ध कुंभ का आयोजन होता है। हरिद्वार के बाद कुंभ पर्व प्रयाग, नासिक और उज्जैन में मनाया जाता है। क्या है सिंहस्थ, जान लेते हैं। सिंहस्थ का संबंध सिंह राशि से है। सिंह राशि में बृहस्पति एवं मेष राशि में सूर्य का प्रवेश होने पर उज्जैन में कुंभ का आयोजन होता है। इसके अलावा सिंह राशि में बृहस्पति के प्रवेश होने पर कुंभ पर्व का आयोजन गोदावरी के तट पर नासिक में होता है। इसे महाकुंभ भी कहते हैं क्योंकि यह योग बारह वर्ष के बाद ही आता है। विश्व विरासत स्थल के रूप में कुंभ पर्व को मान्यता मिली है। सनातन व्यवस्था में अर्ध या अधूरा जैसी कोई मान्यता नहीं है, इसलिए दो हज़ार उन्नीस प्रयागराज अर्ध कुंभ को सरकार द्वारा कुंभ की मान्यता से अलंकृत किया गया है।
कुंभ का पर्व इन चार जगहों पर आयोजित होता है। वो कौन सी जगह है जान लेते हैं। हरिद्वार, प्रयाग, नासिक, उज्जैन। तीर्थ शब्द का अर्थ है वह स्थान जो भव सागर से पार लगा दे। कुंभ मेला औसतन तीन वर्षों में एक बार होता है। चार अलग-अलग स्थानों पर आयोजित होने के कारण यह एक स्थान पर बारह वर्ष बाद लगता है। प्रत्येक तीन वर्षों पर एक अस्थायी नगर बसता है और अपने पूर्ण वैभव को प्राप्त करता है और अगले आयोजन के लिए दूसरे स्थान पर प्रस्थान कर जाता है। अखाड़े और ये कितने प्रकार के हैं इसके बारे में जान लेते हैं। परंपरा से कुंभ मेले का आयोजन अखाड़ों द्वारा होता है। अखाड़े मूलतः विभिन्न प्रकार के साधकों की सांगठनिक संरचनाएं हैं। ये विभिन्नताएं उनके दर्शन, आराध्य देव, पूजा पद्धतियों एवं सनातन परंपरा में उनके दायित्वों के आधार पर हैं। वर्तमान में तेरह अखाड़े अस्तित्व में हैं। नियमित रूप से तेरह अखाड़े कुंभ मेले में भाग लेते रहे हैं, परंतु इस वर्ष प्रयाग में आयोजित अर्ध कुंभ मेले की विशेषता यह है कि इसमें किन्नर अखाड़े को भी मान्यता दी गई है। अखाड़े पवित्र स्नान के लिए अपनी पेशवाई निकालते हैं और इसके बाद आम जनता पवित्र स्नान करती है। अखाड़ों का वर्गीकरण निम्न प्रकार से है, जिसमें सात शैव अखाड़े, तीन वैष्णव अखाड़े और तीन उदासीन सिख अखाड़े हैं। इनमें से तमाम अपने वर्तमान रूप को आदि शंकराचार्य से संबंधित मानते हैं। इनमें अनेक प्रकार की विविधता है, परंतु सनातन परंपरा के संरक्षण और संवर्धन का इनका उद्देश्य साझा है। बिना किसी केंद्रीय संगठन या संस्था के, बिना किसी प्रचार प्रसार के करोड़ों लोगों का नियत समय और स्थान पर एकत्रित हो जाना विश्व के लिए किसी कौतूहल से कम नहीं है। विभिन्न भौगोलिक स्थानों, विभिन्न मतों, मान्यताओं के बावजूद एक माह तक बिना किसी अप्रियता और संघर्ष के एक साथ रहना, विचारों का आदान प्रदान करना, खुद सीखना और दूसरों को सिखाना और फिर अपने अपने नियत स्थानों पर आनंद पूर्वक चले जाना इस पर्व की पवित्रता और ऐतिहासिकता का ज्वलंत प्रमाण है। कुंभ कब और कहाँ आयोजित होंगे, इसका निर्धारण खगोलीय घटनाओं पर निर्भर करता है। ऐसा माना जाता है इन काल अवधियों में आध्यात्मिक ऊर्जा इन स्थानों पर अत्यधिक प्रमाण में एकत्रित होती है। सूर्य, चंद्र और बृहस्पति के विभिन्न राशियों में प्रवेश से स्थानों का निर्धारण होता है। सनातन धर्म में सूर्य को आत्मा, चंद्रमा को मन, बृहस्पति को धर्म का देवता माना गया है। मैं कौन हूँ, सत्य क्या है, जैसे प्रश्नों का जवाब पाने के लिए करोड़ों लोग कुंभ में प्रवास करते हैं। आधुनिक विज्ञान प्रत्यक्ष प्रमाण पर आधारित निष्कर्ष दे सकता है, परंतु मौलिक प्रश्नों को जानने हेतु सनातन परंपरा और कुंभ संवाद एक अवसर है।
सनातन धर्म सत्य की खोज का अधिकार सभी मनुष्यों को देता है। सनातन व्यवस्था में सत्य की खोज के विभिन्न मार्ग बताए गए हैं। सनातन धर्म सभी को यह अवसर देता है कि प्रत्येक मनुष्य अपनी वृत्ति एवं विवेक के अनुसार इन विभिन्न मार्गों में से अपने लिए उपयुक्त कोई भी मार्ग चुन सकता है। सनातन धर्म में अंतिम सत्य को किसी पुस्तक में नहीं लिखा गया है। किसी एक सत्य को अंतिम बताकर उसे मानने के लिए बाध्य नहीं किया गया है, अपितु प्रत्येक मनुष्य को इसके खोज के लिए, तर्क के लिए अवसर प्रदान किया गया है। भारतीय समाज अद्भुत विभिन्नता से परिपूर्ण है। केवल अनेकता में एकता भारतीयता की पहचान नहीं है, बल्कि एक गहरा साम्य है, जिसके कारण इतनी विभिन्नताएं सहज रूप से आत्मसात होती जाती हैं। इसलिए भारत में अनेकता में एकता किसी प्रकार बाहरी सामंजस्य नहीं, बल्कि गहराई में स्थित अखंड एकता के रूप में प्रकट होती है। सनातन धर्म में धर्मांतरण जैसा कोई शब्द ही नहीं है। ईश्वर के प्रति विश्वास या अविश्वास जैसी कोई परिकल्पना ही नहीं है। इसी कारण विभिन्न संप्रदाय और मत होते हुए भी सनातन व्यवस्था आदिकाल से अनवरत विद्यमान है। कुंभ मेले में आए किसी मत का दूसरे से स्वयं को मानने का कोई आग्रह नहीं, ईश्वर को एक रूप या चाह में बांध लेने की कोई होड़ नहीं, दूसरे को अपने जैसा बना लेने की कोई जिद नहीं है। सृष्टि में व्याप्त विविधता की ऐसी अद्भुत समझ के कारण ही कुंभ में कोई मतांतर दृष्टिगत नहीं होता है। कुंभ सही अर्थों में लोकतांत्रिक है। कुंभ सही अर्थों में लोकतांत्रिक है, जो सही अर्थों में प्रकृति के मूल तत्व विविधता को सम्मान देता है। चलिए देखते हैं आज की प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, सन्यासी विद्रोह मूलतः जमींदार, कृषक और शिल्पकारों का अंग्रेजी सरकार के खिलाफ संघर्ष था। दूसरा, सन्यासी विद्रोह में सनातनी हिंदू, मुस्लिम आदि अनेक पंथों को मानने वाला संत शामिल थे। तीसरा, चिराग अली और देवी चौधरानी के नेतृत्व में यह आंदोलन चलाया गया। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? एक और दो, दो और तीन, एक और तीन, उपरोक्त सभी। देखते हैं आज की मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है। भारतीयता को समझने के लिए कुंभ जैसा आयोजन कितना प्रासंगिक है। भारतीय संत परंपरा द्वारा देश के स्वाभिमान व संस्कृति की रक्षा के लिए किए गए प्रयासों की चर्चा ऐतिहासिक संदर्भ में कीजिए। हमारे द्वारा दिए गए लास्ट वीडियो जिसका टॉपिक रायसीना संवाद के प्रारंभिक परीक्षा का उत्तर ए है, अर्थात एक और दो दोनों सही है। हम आशा करते हैं ये मुद्दा आपकी परीक्षा में मददगार साबित होगा। इस प्रकार के टॉपिक्स हम भविष्य में भी लाते रहेंगे। धन्यवाद।